बुद्धत्व की प्राप्ति के उन दस गुणों से परिपूर्ण होना, जिन्हें पारमी या पारमिता कहा जाता है। इस श्रृंखला में अभी तक दान, शील, नेखम्मा और पन्न पारमी को समझा। अब पांचवी पारमी वीर्य को समझेंगे। वीर्य को समझने से पहले हमें हमारी मानसिक अवस्थाओं को पहचानना परमावश्यक है और हमें सतिपट्ठान और ध्यान की अवस्थाओं में इनका स्पष्ट अनुभव होता है, जिसमें हमारी चित्त की अवस्थाओं को पहचानने में मदद मिलती है। हम आंतरिक रूप से क्या अशांत हैं या शांत हैं? यहां पर हमारे अंदर चित्त की अशांतता या बेचैनी, जिसका कारण कुछ भी हो सकता है, मगर क्या हम बेचैन हैं? तो क्या कारण है जो हमें अंदर से अशांत किए हुए हैं? इस परिस्थिति को पहचानना यहां पर यह बेहद महत्वपूर्ण है कि यदि हम अपने मन की अवस्थाओं का गहरा विश्लेषण करें तो हम कई बार स्पष्ट रूप से देख पाते हैं कि किसी कारण ने हमें अशांत कर रखा है और यह अशांतता, बेचैनी यहीं पर नहीं रुकती। यह हमें नकारात्मक भाव, विचारों और प्रतिक्रियाओं से भर देती है और पूरी तरह से हमें नकारात्मक के दलदल में डुबो देती है। जितना हम प्रयास करते हैं, यह नकारात्मकता हमें अपने चंगुल में फंसाए रखती है। विभिन्न प्रकार के प्रयास किए जाते हैं इससे निकलने के। तो यहां पर विपश्यना ध्यान के सहारे अपनी इन मनस्थितियों को पहचानना, समझना, विश्लेषण करना या धर्म विचय या चिंतन मनन करना और इस नकारात्मकता से बाहर निकलने का प्रयास करना और अपने चित्त को सकारात्मक ऊर्जा से भर देना। उत्साह व सकारात्मक ऊर्जा से परिपूर्ण होना ही है वीर का लक्षण।
यह व्यवहार में दृढ़ता लाता है। यह लगातार प्रयासों की ऊर्जावान श्रृंखला है, जिसमें कोई थकावट नहीं, कोई रुकावट नहीं। यह आंतरिक रूप से सुख की अवस्था जो बेचैनी और छटपटाहट से मुक्त होती है। सदैव सुख के साथ सकारात्मक ऊर्जा से परिपूर्ण किए गए प्रयास ही वीर्य हैं। तथागत बुद्ध के अनुसार वीर से परिपूर्ण साधक ही निर्वाण की ओर अग्रसर होने में सामर्थ्यवान होता है। और सैंतीस बोधिपक्षीय धर्मों में भी चार धर्म सीधे सीधे वीर के प्रभाव के क्षेत्र में आते हैं। इनमें से पहला समूह है सात बोध्यंग, और इसी सात बोध्यंग के संदर्भ में संयुक्त निकाय के पब्बत वर्ग में तथागत कहते हैं, बुद्ध ने कहा कि भिक्षु शील के आधार पर प्रतिष्ठित हो। सात बोध्यंगों को भवित करते हुए, इन्हें बढ़ाते हुए धर्मों में महानता, विपुलता प्राप्त कर लेता है। यह इसलिए होता है क्योंकि यह विवेक, विराग, निरोध का आश्रय लेकर संबोध के अंगों, स्मृति, धर्म विचय, वीर्य, प्रीति, प्रशब्धि, समाधि तथा उपेक्षा का अभ्यास करता है, जिससे मुक्ति होती है। उन्होंने यह भी कहा कि जैसे शरीर आहार मिलने पर खड़ा रहता है, आहार नहीं मिलने पर खड़ा नहीं रह सकता, वैसे ही सात बोध्यंग भी आहार मिलने पर ही खड़े होते हैं, आहार नहीं मिलने पर खड़े नहीं रह पाते। फिर यह भी बतलाया कि वे कौन से आहार हैं जिनसे संबोधि का प्रत्येक अंग भवित और पूर्ण होता है। उन्होंने पांच निवरणों के बारे में भी बतलाया कि वे कौन से आहार पाकर उत्पन्न होते और वृद्धि को प्राप्त होते हैं। तो बोध्यंग यानी बोध कराने वाले अंग, और उनमें है एक वीर्य, यानी सकारात्मक ऊर्जा, उत्साह से भरा साधक या भिक्षु बोध करने में सामर्थ्यवान होता है। वह अपने अनुभव में सदैव ऊर्जा से भरा होता है, जो उसे निराशा, हतोत्साहित से दूर रखती है। पांच निवरण नष्ट होते हैं।
और इन पाँच निवरणों में पहला है काम छंद। हमारी पाँच ज्ञानेंद्रिय आँख, नाक, कान, जीभ और शरीर के माध्यम से आनंद की तलाश में रहना। ये शारीरिक मज़े की चाह के कारण तृष्णा के बंधन में बंध जाना। इनकी तीव्र इच्छाओं की काम पिपासा से चिपक जाना। इस प्रकार के काम छंद व उनके विषय व्याकुलता और बेचैनी से मन को भर देते हैं। और यहाँ पर वीर्य ही इन सबसे मुक्त करा सकता है। इस छटपटाहट को वीर के सहारे दूर किया जाता है। दूसरा निवरण व्यापाद, यानी द्रोह की भावना। कोई भी ऐसा घटनाक्रम जो अपने अनुसार नहीं हो रहा है तो उससे शत्रुता कर बैठना, बदले के भाव में सुलगना, मन के अंदर घृणा और कड़वाहट की भावनाओं का बार बार उत्पन्न होना। ये भाव सदैव भले दूसरों का नुकसान पहुँचाए या न पहुँचाए, मगर मन इनसे दूषित हो जाता है। चित्त विह्वल हो उठता है तो इस बेचैनी का शांत होना, शत्रुता, आक्रोश, घृणा की छटपटाहट से बाहर आना और चित्त का शांत हो सकारात्मक ऊर्जा और उत्साह से युक्त होना ही वीर्य है। तीसरा निवरण है स्त्यान मृद, यानी आलस्य का होना, निराशा और हताशा से भर जाना, किसी भी कार्य के प्रति नीरसता, जीवन के प्रति नीरसता, किसी भी कार्य में मन का न लगना, मन की सुस्ती। और यह मन की सुस्ती अकेले नहीं होती है, यह आलस, तड़प या छटपटाहट से भी भरी होती है। तो बोझिल अनुभव करना कि कोई बड़ा ही भार शरीर से बाँध दिया गया है, हम लाचार होकर उसे घसीट रहे हैं। कई बार यह तन और मन की सुस्ती एक बीमार मानसिकता का कारण होती है। अस्वस्थ मन पूरी तरह से मानसिक अवस्थाओं को बीमार और लाचार बना देता है। तो इस प्रकार की छटपटाहट और तन मन की सुस्ती या आलस्य को वीर्य की सकारात्मक ऊर्जा से दूर किया जाता है। यह वीर का बोध ही इस प्रकार की अस्वस्थ और जटिल मानसिक अवस्थाओं से बचाता है। चौथा निवरण है औद्धत्य कौकृत्य, यानी अपने आप से मन को नियंत्रित न कर पाना, अपने अशांत मन को शांत करने में असमर्थता, हमारे बेचैन और अशांत मन से बाहर न निकल पाना। कोई विचार, वस्तु, विषय या बात जिसका जिक्र होते ही बेचैन हो जाना है, अपने ऊपर नियंत्रण खो देना। कई बार यह ज्ञात है कि इससे उत्पन्न परिस्थितियां हानिकारक हैं। आंतरिक बेचैनी का उत्पन्न होना और उस पर उत्पन्न नकारात्मक प्रतिक्रिया पूरी तरह से हमें बेचैनी और पीड़ा से भर देती है। नकारात्मकता की चपेट में असहाय होकर इसके अपने आप को निगलते हुए देखना, जिस प्रकार एक अजगर अच्छी तरह से अपने द्वारा पकड़े हुए शिकार को निगलता है, शिकार असहाय होकर उस अजगर के पेट में निगलने का केवल इंतजार कर रहा होता है। तो प्रतिकूल परिस्थितियों के प्रति लाचार होना, उनसे उत्पन्न परिस्थितियों की नकारात्मकता को भुगतना, असहाय कमजोर मानसिक अवस्था जिसका समापन वीर्य के सहारे किया जाता है। उत्साह से सकारात्मकता से भर जाना यानी वीर का बोध, जो किसी भी प्रकार से नकारात्मकता, बेचैनी और चिंता को मन के अंदर से समाप्त कर देती है। वीर के सहारे अपनी संपूर्ण ऊर्जा को केंद्रित करने की क्षमता का विकास करना, सकारात्मक ऊर्जा से भर जाना। पांचवा निवरण है विचिकित्सा, यानी संदेह। संदेह खुद के प्रति, अपने प्रति, अपने प्रति अविश्वास की भावना, आत्मविश्वास का गहरा अभाव, किसी भी विषय या विचारों के प्रति स्पष्टता का न होना, भ्रमपूर्वक मानसिक अवस्था, जीवन के पहचानने, समझने और जीवन की वास्तविकताओं को न समझ पाने का स्पष्ट अभाव, जीवन को चमत्कारों या दैवीयता से परिभाषित करना, नियमों और घटते हुए घटनाओं को स्पष्ट रूप से न समझ पाने की, की अक्षमता, मिथ्या को सत्य मान उससे जीवन की परिभाषा करना, मिथ्या दृष्टि से भ्रमित होना, जीवन को झूठ के सहारे परिभाषित करना, जीवन के प्रति संदेह, तथागत बुद्ध के चार आर्य सत्यों के प्रति संदेह, तथागत बुद्ध के प्रति संदेह, जीवन के वास्तविक सत्य के प्रति संदेह और इसका निराकरण सकारात्मक ऊर्जा यानी वीर्य से किया जाता है। सत्य शांति देता है, असत्य बेचैन करता है। ये चार आर्य सत्य ही हैं जिनका बोध मन को शांत करता है। ये चार आर्य सत्य ही हमें बोध कराते हैं कि हमारे जीवन की पीड़ा, दुख और छटपटाहट का कारण हम स्वतः ही हैं। यदि हमने किसी झूठ से लगाव लगाया या किसी नियमों के विरुद्ध गए तो परिणाम दुखद होना स्पष्ट है। ऐसा संभव ही नहीं है कि किसी जलते हुए अंगारे को हम अपने हाथों में रखें और कामना करें कि यह हमें ठंडक देगी। जलते हुए अंगारे का स्वभाव है, जिससे वह जुड़ेगा उसे वह जला ही डालेगा। यदि यह हमारे हाथों में रहेगा तो यह हमारे हाथों को जलाएगा। तो जलते हुए अंगारे से ठंडक का अनुभव हो, ऐसा विचार कैसे संभव होगा? कामछंद, हमारी शारीरिक ज्ञानेंद्रियों से उत्पन्न मजा कोई वास्तविक सुख नहीं है। यदि इसे ही वास्तविक सुख मान इनसे चिपकाव कर बैठे तो दुख तो उत्पन्न होगा ही। यदि मन द्रोह के विचारों से भरा होगा तो यह अग्नि के समान है, यह मन को जलाएगा। यह कैसे संभव है कि हम दूसरों के दुख का कारण बने और हमारा मन शांत हो? दूसरों के घरों को जलाकर खुद के घर में चैन से रहा नहीं जा सकता है। यदि तन और मन दोनों आलस्य से भरे हों, नीरसता से भरे हों, तो जीवन भी नीरसता से ही भरा होगा, यह पीड़ा देगा ही। आलसी व्यक्ति सदैव दुखी रहता है। विभिन्न प्रकार की परिस्थितियों से मन का अनियंत्रित हो जाना, बेचैन और लाचार चित्त एक बीमारू मनोस्थिति को ही उत्पन्न करेगा।
यह कैसे संभव है कि कोई नकारात्मकता से भरा है और परिणामों में वह सकारात्मकता से भर जाए? और सत्य का बोध ही आपको वास्तविकता का ज्ञान कराता है कि जीवन में जो उत्पन्न दुख है उसके कारण है और हमें उसे जानने की आवश्यकता है। एक बार कारण ज्ञात हो जाए तो उस कारण को समाप्त करने से जीवन में से दुखों का खात्मा किया जा सकता है। और इसे लगातार तथागत बुद्ध के द्वारा बताए गए अष्टांगिक मार्ग के सहारे करना होगा। यह प्रयास ही हमें सकारात्मक ऊर्जा से भर देता है, जीवन को नीरसता से उत्साह की तरफ ले जाता है और वीर या सकारात्मक ऊर्जा से भरा हुआ भिक्षु या साधक पूरी तरह से स्वतः पर नियंत्रण कर दुख मुक्त की अवस्थाओं की तरफ अग्रसर होता है। धन्यवाद।